Hello friends, myself Shabbir Hussain and you are watching Physio Talk. दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे Bell's palsy और facial palsy के बीच में क्या डिफरेंस होता है। कई स्टूडेंट्स मुझे कमेंट सेक्शन में बार-बार ये सवाल पूछते रहते हैं कि सर Bell's palsy और facial palsy के बीच का डिफरेंस बताइए। तो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताएंगे Bell's palsy के बारे में और facial palsy के बारे में। तो इस वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों, Bell's palsy और facial palsy दोनों ही ऐसी कंडीशन है जिसमें हमारी फेशियल नर्व अफेक्ट होती है। फेशियल नर्व अफेक्ट होने से होता क्या है कि फेशियल मसल्स जो है उनका पैरालिसिस आपको देखने को मिलता है। साथ ही आपको फेशियल मसल्स के अंदर या तो पैरालिसिस देखने को मिलेगा या फेशियल मसल्स के अंदर आपको कमजोरी देखने को मिलेगी। तो अब बात करते हैं facial palsy क्या है। facial palsy एक ब्रॉड टर्म है जिसके अंदर होता क्या है कि आपकी फेशियल नर्व अफेक्ट होती है। इसके बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं कि किन कारणों की वजह से ये फेशियल नर्व अफेक्ट हुई है। या तो किसी इन्फेक्शन की वजह से आपकी फेशियल नर्व अफेक्ट हो सकती है, किसी ट्रॉमा की वजह से आपको फेशियल नर्व अफेक्ट हो सकती है, किसी ट्यूमर की वजह से या किसी इन्फ्लेमेशन की वजह से या कंप्रेशन की वजह से आपकी फेशियल नर्व अफेक्ट हो सकती है। तो इन कारणों से अगर आपकी फेशियल नर्व अफेक्ट होती है तो आपके चेहरे के एक हिस्से में या फिर आपके चेहरे के दोनों ही भागों में आपको फेशियल मसल्स के अंदर कमजोरी देखने को मिल सकती है। तो ऐसी कंडीशन में हम कहेंगे कि आपको facial palsy हुई है। पर अब बात करते हैं कि Bell's palsy क्या है। Bell's palsy एक स्पेसिफिक टाइप है facial palsy का, यानी कि जब आपकी फेशियल नर्व इन्फ्लेमेशन या कंप्रेशन की वजह से अफेक्ट हो तो उसको हम बोलते हैं Bell's palsy. दोस्तों, Bell's palsy के अंदर आपको एक साइड में चेहरे के ड्रूप देखने को मिलेगा, difficulty in closing the eye, और आपको टेस्ट भी हैम्पर हो जाता है पेशेंट्स का। दोस्तों, Bell's palsy सिर्फ आपको चेहरे के एक हिस्से में देखने को मिलती है, जबकि facial palsy आपको चेहरे के एक हिस्से या चेहरे के दोनों हिस्सों में देखने को मिल सकती है। तो facial palsy और Bell's palsy के बीच का डिफरेंस यही होता है कि वो किस अंडरलाइंग कॉज की वजह से आपको हो रही है। अगर आपके चेहरे के अंदर फेशियल मसल्स के अंदर कमजोरी किसी इन्फ्लेमेशन या कंप्रेशन की वजह से हुई है और चेहरे का एक ही हिस्सा अफेक्ट हुआ है तो उसको हम बोलेंगे Bell's palsy, Bell's palsy. जबकि आपके चेहरे का हिस्सा, मतलब आपके चेहरे का एक हिस्सा या चेहरे के दोनों हिस्सों में कमजोरी आपको देखने की मिले किसी, अ, ट्रॉमा की वजह से, किसी इन्फेक्शन की वजह से या किसी ट्यूमर की वजह से या स्ट्रोक की वजह से, तो दोस्तों उस केस में हम कहेंगे कि आपको facial palsy हुआ है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से डिफरेंस होता है facial palsy और Bell's palsy के बीच का। तो आज की वीडियो में आपको बताया Bell's palsy और facial palsy के बीच का डिफरेंस। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो में आपको सारी जानकारी आपको समझ में आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आपके कुछ भी सवाल अगर facial palsy और Bell's palsy से रिलेटेड हैं तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you for watching Physio Talk.